करने में अकाशन ठेक्निकल राजिन चौधरी को प्रिस बेल नाइकन को ताकि हमारे वीडियो आप सबसे पेरे देख सके थैंक्स है नमस्कूर दोस्तों मैं हूझ राजिन चौधरी और आप देख रहे हैं थाक्निकल राजिन चौधरी सब्सक्राइब के एक वर एपिसोड है जिसमें हम बात करेंगे उत्रपर्देश में इस टॉप फाइफ मंदिरों के बारे में चलिए शुरू करते हैं नमबर फाइफ गोरधाम मंदिर प्राम गोरपूर यह मंदिर उत्री पूर्वी उत्रपर्देश के गोरपूर जिले में इस चित है यहाँ पर गोरपूर बाबाजी ने अपनी अत्रा समात की थी इस मंदिर के पूरे भारत में 200 मठ है और इस मंदिर की खास बात एक और है कि यहाँ पर 100 साल से प्रवजलित अखनद होना जोती है जो की 100 साल से आज भी प्रवजलित है इस मंदिर में हर साल एक महिना चलने वाला मेला लगता है जिसे की खीर जी का मेला करता है इस मेले में देश वीदेश के लोग आते हैं कि जड़ी चड़ाने के लिए नमबर 4 रामकुलधाम मंदिर प्रम रामकुला यूपे इस्ट रामकुला धाम मंदिर उत्त्री पूर्वी उत्तर परदेश के कुछी नगर जिले में इसीत एक ताति मंदिर है इस मंदिर में देखने के लिए आपको अनेको सुन्दर कराक्रितियां देखेंगी जो की आपको मन को मोहने के लिए कम नहीं है यह मंदिर पूरे पांच मंजिल का है इसके हर एक मंजिल में अनिको देवत्राम कराम मुर्थियां रखी है इस मंदिर में देखने के लिए सुन्दरुपुवन वागाडन है जो आपको मन को मोहलेंगी इस मंदिर के पूरा नाम वी सुदर्शन रमकुला धाम है नम्ब थ्री मातुरा राधे कृष्णा टेंपल मातुरा विरिंदावन प्रोम विरिंदावन मातुरा विरिंदावन वो पावन नगरी है जहां पर भागवान श्री कृष्ण का जनव हुआ था इस मंदिर में देखने के लिए आपको आने को सिलिप करा और आने को मुर्तियां बजाएंगी जो की स्री कृष्ण ने संबंदित है नबर टू कृष्ण नगर भागवान बद्धा मंदिर कृष्ण नगर कृष्ण नगर भागवान बद्धा मंदिर उत्तरी पूर्वी उत्ता परदिस में एस्थित कृष्ण नगर जीने में है यह मंदिर बहुत धर्म से संब्द रखता है यहाँ पर भावान बोधुजी ने अपना अंति उपदिश दिया था और महा परिनी निवान को प्राप किये थे इस मंदिर का दर्शन करने के लिए भारत को छोड़कर अन्य बीदिशी देशों के लोग भी यहाँ पर दर्शन करने आते हैं जैसे कि चीन जापान और अन्य बीदिशी देश इस मंदिर के अंदर भावान बोधुजी की अनिद्र अस्था में स्थित एक मूर्ति है इस नोमेडा यूपी वेस्ट यह अस्था उत्तर प्रदिश के पच्छमी छोड़ पर दिली सश्टे नोमेडा में इस्तित है अक्षरधा मंदिर पीछ सबसे बड़ा हिंदो मंदिर है और यह मंदिर इस रिकॉर्ड गिनी जाफ बुक में भी स्थापीत है इस मंदिर में देख उस्था गार्डन है जो आपका मन को मोहित कर देगा इस मंदिर में रोज साम को चलने वाला एक फांटन सो भी होता है जिसमें जीवन चक्र के बारे मताता है इस जीवन चक्र में मनुस्य के जनम से लेकर मृत्यु के बारे में दर्साया गया है इस मंदिर की स्थापना 2005 में की गई थी यह मंदीर उतना पुराना नहीं है फिर भी पिस्व का सबसे बड़ा मंदीर है हम विश्वास है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा और यह वीडियो आपको पसंद आया है लाइक शेयर और कमेंट जरूर करें और अपना सुझाव कमेंट बॉक्स में जरूर दे तो तक लिए नमत कर जय हिंद वंदे मातरम